हालो दोस्ताव मैं उम्मेंद्र स्वायत करता हूं आपका अपने से उटि-टीब झेनिल टागिट जएए में तो आज का क्लासदल होने वाला है आपका इसलिए ख्रते है आज patient प्रयागराज के semester exam में question आया था a question हां आपका रहाई है पुरह से दिया है कि iisi person तेख लेते हैं पूरो देख लैते हैं स्थेशन दिया है हाइu saw पॉर्चैन ही स्टाएश्च कोदियो है कि और यह होल सरक्िल ब्र बीरिंग दिए है एंगल दिया एक करना है हें और बैका है लाइन भी कणना है अब what आचा है कि वह कापी पेस्ट यहां पर किया है उसकी बाद देखते हैं किसका बनाने का परयास करते हैं कि जिसे महले जीए के मतलब पॉइंट डीऊ बना रहे वोज हो जैगा अच्रा नहीं लेगा और मतलब समय में नहीं तो यहां पर माले जी हमारा ट्राइपार्ड है और यहां पर हमारा टाइक्यू मीटर रखा हुआ है कोई एक ऐसे ले हली एरिया है यहां पर एक स्टाफ है हमारा उसके बाद यहां पर पॉइंट ए हमारा तो अब देखते हैं कि यहां से इसको हम यह आपका RL हो गया इसका यह पॉइंट हो हुगा आपका फिर उसके बाद यहां से इसको हम directly मेट कराते हैं उसके बाद यहां पे हमारा तेन रेडिंग रहता है एके एके यहां पे तेन रेडिंग फाइंड करते हैं जो कि हमारा दिये गया है 1.55 और 1.755 और उसके बाद यह है 2.355 और खिर देखते हैं कि जो मीडल पॉइंट है यहां से इसके मतलब बाटन तब की लिंद को हम वर्टिकल लिंद कहते हैं या वी यह से हम डिनोट करते हैं वी से डिनोट कियाता है बट यहां पे टू पॉइंट है ए और बी तो भी यह से हम इसे डिनोट करते हैं तो यह वर्टिकल हो गया और ओए आपका होरजेंटल लाइन हो गया जो हम डिस्टेंस करेंगे ओए इसका होरजेंटल होगा फिर सेम इसी तरह हम देखते हैं दूसरे कुश्चन में यहां से मतलब यहां से यहां तक के डिस्टन्स को हम कहाते हैं वर्टिकल अइसे व बी और यहां व·यृ फिर उसके बाद इसे हम ओवि मतलब और इसको हर जेन्रल डिस्टेंस कहते हैं इसे डी बी से हम डीनोड करते हैं और यहां एक पॉंट और जो इसके अपर और लो बर पॉंट का जो होता है मतलब जितना डिस्टेंस होता है इसे य데स से डिनोड करते हैं इसे स्टाफ इंटर्सेट कहते हैं तो जो इसका मतलब जो आएगा 2.355 – 1.55 अपर मेंन से से लोवर को घटाएंगे तो जो पॉइंट आएगा जो वैलू आएगी और आपका यस की वैलू होगा तो समझ में आया होगा कि मतलब फीगर कैसे बनाते हैं और क्या होता है और फिर आगे देखते हैं जो हम फीगर वन बता हैं उसमें से जो हरजेंटल डिस्टेंस है उसको फाइंड करने के लिए उसमें दिये गया है वर्टिकल एंगल दिये गया है एक लिए 4 डिग्री 30 मिनिट और के की वैलू दिये गया है question में जैसा कि देख लेजिए question की वर्टीकल अंगल इतना दिया है और फिर दिये गया है के की वैलू हेंट्रेट इसे मतलब जो multi playing constant होता है उसे के काते हैं तो और सी की वैलू 0 होती है और फिर वीय का फार्मूला जो वार्टिकल डिस्टेंस होता है उसका फार्मूला होता है के यस साइन टु धीट्या अफान तो प्लस दीटिया है यह हम साइध ग्रोप में भेज़े भी थे और एक फार्मुला होता है फिर वी बायलू पुट करते हैं कि की वैलू हंटेट है उसके बात यसकी बैलू जैसा कि इसमें दिया गया है यस की बैलू मतलब इसमें से इसको माइनस करते हैं तो इसकी वैलू आएगी अपर में से अगर लोगर को माइनस करेंगे तो हमारी इसकी वैलू आएगी तो स्थेम में कि यह है उसके बाद जो है थीटा की वैलू 4 30 मिनट दिये तो इसका मतलब ढ़र करेंगे तो नायन दिघरी होजाएगा अपन्टू करेंगे प्लस जी की वैलु झीर होती है तो यह जिर हो जाएगा फिर वी ए की वैलु आ जाती है ऑपके और टी वी ए की वैलु हुमारी फिता होता है उसका हर्जन्टल डिंटनस का फर्मूलα होता है क्यास स्क्वार थिटा यहां पर रखनें यहांप यहां परी यहां परी थिटा रखनी है कास स्कॉयर है फिर उसके बाद डिये की वैलू आ जाती है अब सेम कंडिशन वही मतलब फार्मूल हम अपलाई करेंगे ओवी के लिए फिगर टू के लिए जब ओवी हमें फाइंड करना होगा तो हम कैसे फाइंड करते हैं इसे देखते हैं थीटे ब्रावर टेन ड अंगल दिये है थीटे ब्रावर टेन डिगरी 15 मिनेट तो इसका डबल करेंगे 20 डिगरी 30 मिनेट आ जाएगा अप आंटू करेंगे फिर उसके बाद वीए की वैलू आ जाएगी आपकी वीए की वैलू आ गई फिर टी भी ब्रावर हां मतलब उपर वाला तो हम फार्मूला अगर पता है तो हमें होरिजेंटल डिस्टेंस कैसे पा सकते हैं तो इसकी जो वैलू होगी कैसे फार्मूला में भी रख सकते हैं के यस कास स्क्वार थीटा प्लस सी कास थीटा में या तो हम इस फार्मूला में डिरेक्ट रख के मतलब वैलू को फाइंड कर सकते हैं तो हम वही हार जेंटल डिस्टेंस यहां पर हम यक्स माने थे फिर उसके बाद डीवी ब्रावर इतना आ गया फिर वीवी अपान टैन टैन ठीटा और फिप्टीन डिग्री फिप्टीन म लगते हैं फिर उसके बाद हमारा आगे डीवी ब्रावर इतना आ गया और आरेल आफ क्या है आरेल आफ यह निक्यालना है में आरेल आफ एक फार्मूला अधि अरेल आफ है आरेल आफ यह ब्रावर क्या होता है कि आरेल आफ हो मतलब जो इंस्ट्रूमेंट है इसका आरेल प्लस इंस्ट्रूमेंट की हइट प्लस व्य, जो वर्राटिकल डिस्टैंस है, माइनस और, जो है, middle value है आपकी, फिर उसके बाद जो value दिये गया है, question में दिया है कि, RL आफ हो, RL आफ हो मतलब 150 दिये है, फिर उसके बाद जो है, यच, यच की value 1.55 हाट आफ इंस्ट्रूमेंट दिये गया है, 1.55 देख लीजिए यहां पर 1.55 दिये है फिर उसके बाद वी एक वैलू हम उपर निकाले हैं फिर आर की वैलू क्या होती है आर की वैलू मतलब मिड़ वैलू मैंने एक के लिए निकाल रहे हैं तो ए वैलू रखेंगे फिर उसके बाद पूरा सालू करते हैं फिर 159.181 मीट फाइप मीटर आ रही है फिर हमें आरल पता हो गया इसमें से इतनी वैलू में पता हो गई आरल आफ है एंड आरल आफ भी अभी हमें क्या फाइंड करना है डिस्टेंस एबी एबी के बीच क्या दूरी पता करना है और ग्रेडियंट एबी के बीच का ग्रेडियंट अर्थ सकते हैं कि इसका इधर मल्टिप्लाइ करेंगे फिर उसके बाद एक को इधर लाएंगे फिर फार्मूला हमारा प्राप्त हो जाएगा फिर हम देखते हैं कि कहां पे इस वैलू को हमें रखेंगे जैसे कि आप लोग जानते हैं कि O A और O B की वैलू में प्राप्त हो गई है अब देखते हैं कि जैसे माली जी है कि हमारा A हो गया A B यहाँ पर है हमारा O कि यह हो गया है यह हमारा होगे नार्त क्विस्चन में दिए गया है कि जो ए अंगल है हमारा यह बन रहा है प्चाहतर डिगरी तीस मिनिट का और जो एंगल है 30 डिग्री 30 मिनिट का question में देख लेजी दिये गया है WCV दिया है मतलब गोल सर्क्ल पेरिन दिया है तो इसे नार्थ से मेजर तरेंगे तो यह हमारा हुगा फिर जब हम अब इस एंगल को निक्यारेंगे मतलब अगर B O A इसको जब निक्यालेंगे तो 75 डिग्री 30 मिनिट को भटाएंगे तो 45 डिग्री हमारा प्राप्त हो जाएगा यहां पर 45 डिग्री हो जाएगा और हाँ और O A O B की बेलू आले डि में पता है जैसे निक्याले भी है पीछे अधियर जो है यह O A के बराबर है और ड भी जो है O B की बराबर है का सरूर में यहीं होता है कि मतलब जैसे O A पता है O B पता है इसके बीचका एंगल पाइंड करना है तो हम बैलू रखेंगे तो जैसे कास 45 डिग्री बरावर मतलब ए जो 45 डिग्री हम फाइंड करें यहाँ पर फिर उसके बाद क्या होता है कि मतलब अगर इसे मानते हैं कि B है A है और A C है तो मतलब B स्क्वाइर प्लस A स्क्वाइर माइनस C स्क्वाइर अपन 2 A B ही होता है तो B की वैलू और A की वैलू और C की वैलू हम पूटप करते हैं चुकि हमें C की ही वैलू फाइंड करना है A की वैलू मतलब O A की वैलू में पता है और O B की वैलू भी पता है और A B मतलब पता ही है तो C की वैलू फाइंड करना है B Square B क्या है यहां पर B, आप जो है O A को माने हैं, O A Square Plus O B Square Minus 2 O A into O B into Cos 45 अब value put करने के बाद हम देखते हैं कि A B की value हमारी आ गई जो है, एक दिस्टेंस भी आ गई आरेल आ फे भी एंड भी आ गया फिर फाइंड ग्रेडियंट आ फे भी अब हम देखते हैं कि मालेजिये कि यह फेस है हमारा फिर एक पॉइंट हुआ हमारा एक एक हुआ बी तो वर्यटिकल डिस्टेंस हमे लेडी पता है कि यहां पर भी हुआ वर्यटिकल डिस्टेंस पता है वी यह बराबर लेखते हैं कितना है वर्यटिकल डिस्टेंस 26 अमलो 26 पांच फिर वी यह 9.3 9.386 9.386 अब यह हम फाइंड करते हैं कि यह कितना है मालेज यह एक सर्फेस पे है तो अगर इसमें से इसको घटाएंगे तो यह वैलू राप्त हो जाएगी देखते हैं कितना आती है इसको मेजर करने के बाद हमारा आ गया 16.88 और एवी की वैलू हम पता कर लिए हैं क 104.03 फिर अब हमें एंगल मेजर करना है मतलब एवी की ग्रैडियंट पता करना है अब एक कैसे पता करेंगे मतलब यह हमारा देख रहे हैं कि अगर यह हमारा एक राइट एंगल बन रहा है तो अगर हम 10 का फार्मूल लगाते हैं 10 थीटे जिक्वर 10 नहीं लगा पाएंगे क्योंकि हमारा ए जो मतलब काणव पता है साइन का फार्मूल लगाते हैं साइन थीटे ब्राबर आजाएगा आपका 16.88 अपान 104.03 और थीटे की वेलू हमें पता करना है तो अगर इसे हम डिवाइट करते हैं 16.88 डिवाइट बाई 104.03 ए वेलू आ गई हमारी थीटे ब्राबर साइन इन्वर्स का 0.16 जो थीटे आएगा वही हमारा ग्रैडियन्ट होगा साइन इन्वर्स पाइन वन्सिक्स हमारी वेलू आ गई है 9 डिगरी और पॉइंट टू वन को हम चेंज करेंगे इन्टू 60 करेंगे तो मतला बारा डिगरी बारा मिलट और साइट को पॉइंट सिक्स पॉइंट सिक्स्टी इसे करेंगे च्छतिस सेकंड यही हमारा आएगा ग्रैडियन्ट तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को कोश्चन अच्छे से समझने आ गया होगा और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लेज लाइक सेर सस्क्राइब करिएगा हमारे चैनल को और शेर जरूर करिएगा उस पर वीडियो बना सबों थैंक्यू